पानी डाल डाल के उसको डेली करना है।
राज्य सरकार के आदेश से आ, आ, जो कोविड के केसेस, वैसे अभी तक अजमेर में एक भी केस नहीं है, कोविड के केसेस के बढ़ने की संभावना को ध्यान में रखते हुए, ऐसी आशंका को ध्यान में रखते हुए पूर्व जो तैयारियां होनी चाहिए आ, मेडिकल प्रशासन की तरफ से, वो हमने आज यहाँ पे राज्य सरकार और स्थानीय जिला कलेक्टर महोदया के निर्देश से आज हमने देखी। आ, साथ में यहाँ का जो आ, मेडिकल का जो एडमिनिस्ट्रेशन है, जे डी साहब है, सी एम एच ओ साहब है, जे एल एन के सुपरिटेंडेंट है, तो आ, जो ऑक्सीजन सपोर्टेड बेड्स हैं और जो वेंटिलेशन बेड है वो पर्याप्त मात्रा में है यहाँ पर, और सभी व्यवस्थाएं चाक चौबंद है मेडिकल प्रशासन की तरफ से। जो ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट है वो भी वर्किंग है, फंक्शनल है, और जो यहाँ का मैनिफोल्ड है जहाँ से ऑक्सीजन सप्लाई होती है वो भी यहाँ देखा, जांचा परखा, सारी व्यवस्थाएं सेटिस्फाइड है।
आज कोविड की व्यवस्था तैयारियों को लेकर मॉक ड्रिल की की गई है, जिसमें ए डी एम साहब श्री राजेंद्र सिंह जी सिसोदिया ने निरीक्षण किया है। जो हमने रिपोर्ट्स तैयार की है उसके डेटास भी देखे हैं उन्होंने। उन्होंने कोविड वार्ड का निरीक्षण किया जहां पे हमने सस्पेक्ट पेशेंट एडमिट कर रखे हैं, पॉजिटिव अभी कोई भी नहीं है। कल भी हमने करीब दस ग्यारह पेशेंट्स की जांच कराई थी, सभी नेगेटिव आए थे। और आज चार पेशेंट नए एडमिट हुए हैं सस्पेक्ट वार्ड में, उनकी भी हमने R T P C R भिजवा दी है, रिपोर्ट दोपहर तक आएगी। इसके अलावा सर ने अभी लिक्विड ऑक्सीजन का निरीक्षण किया। लिक्विड और ऑक्सीजन प्लांट जो है हमारा ट्वेंटी थाउजेंड कैपेसिटी का है और पूरे हॉस्पिटल में ऑक्सीजन की सप्लाई हम लिक्विड ऑक्सीजन से भी कर रहे हैं और सुचारू रूप से वो चालू है। ऑक्सीजन मैनीफोल्ड का भी अभी सर ने निरीक्षण किया, ऑक्सीजन मैनीफोल्ड भी हमारा चालू है, जिसके अंदर हमने ऑक्सीजन सिलेंडर्स लगा रखे हैं और ये स्टैंड बाई मोड में है। जब जब भी लिक्विड ऑक्सीजन से सप्लाई की यदि कमी आएगी तो हम मैनीफोल्ड से ऑक्सीजन की सप्लाई पूरे हॉस्पिटल में जहाँ जहाँ रिक्वायर्ड है वहाँ कर पाएंगे।